चाचा, नारा है यूपी में हर हर मोदी घर घर मोदी, चल रहा है कि नहीं चल रहा है?
मोदी का नारा कहा चल रहो? मायावती को नारा चल रहो।
अनाज उनाज मिल रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है?
बौका अपनो दे रहे मोदी बहुत हमारो दे रहे ले ले हजार रुपया में धान। हजार रुपया में धान ले ले किसान ने इतना गल्ला दे रहे मोदी अपने तीर्थ देते आए तो जनते।
तो मुद्दा उद्दा क्या है यहाँ पे, क्या चल रहा है?
यहाँ मुद्दा चल रहा है मायावती को हम मंत्री सरकार बनाएंगे।
आप किस समाज से आते हैं?
पासी समान से आते हैं।
लेकिन पासी समाज के बारे में तो कहा जाता है कि उसका वोट भाजपा को शिफ्ट कर गया था लोकसभा में।
पहले गया था, अब ती नहीं, अब ती पासी सब एक जुड़ गया, जुट गया।
क्यों, क्या क्या वजह थी गया और क्या वजह के लौटा?
क्या कारण उन्होंने उन्होंने विकास किया नहीं, लटुआ मारे गए, तोड़े गए, पुलिस में दलाली भाई।
यानी पासी समाज ठगा हुआ महसूस कर रहा है।
हाँ।
बच्चों को नौकरी वोकरी मिली कि नहीं मिली है?
नहीं।
क्या क्या हुआ फिर? गाय वाय चल रही है खेत की नहीं अच्छे से?
अब बोलता Yogi मोदी चल रहे दोनों जने किसान को बर्बाद कर रहे। और कुंवारी गोमती नदी थी वो भी बेच ली bjp सरकार ने,
बिक गई नदी?
और बिकनाई गई।
कैसे बिक गई?
कैसे बिक गई? उनके लड़के ने उनने दलाली करी, किसानों को लिए बारुआ ना निकालने दी।
तो मोदी जी कह रहे हैं तो भारत तो आत्मनिर्भर बन रहा है।
का भारत कैसे बंद रहा? मोदी खुद बिकवा रहा अपने नेताओं से, विधायकों से। शक्ति होती तो क्यों जय बातें होती?
यानी यानी आप बहुत परेशान हैं।
परेशान नहीं भाई, हम कम से कम अठासी प्रधान लगातार।
अच्छा, आप प्रधान भी हैं?
हाँ।
ओ।
हाँ। हम मियाँ बीवी दोनों जने रह चुके हैं।
जा, तो
मायावती कभी मैंने बहन जी को छोड़ा नहीं, मैं पासी समाज के जुड़े हुए हैं।
तो लोग कह रहे हैं बहन जी तो मुख्यमंत्री बन नहीं रही हैं।
मुख्यमंत्री बहन जी बनेगी इस बार, इस बार न बन पाए फिर कभी नहीं बन पाई।
अच्छा, पासी समाज पूरा एकदम आत वो है।
हाँ एकदम राज साहब मर गए, वो सबको पासी समाज के जोड़ गए कि आपकी सरकार यही है, दलितों की और कोई सरकार नहीं है।
राज समाज कौन वो बंसी धर्राज वो क्या कहेंगे?
हाँ वो कह गए पासी समाज इसी में जुड़ो, सबका जोड़ गए।
वो परसों उनकी डेट हुई है परसों।
हाँ पंद्रह तारीख को मौत भई।
बंसी धर्राज थे यहाँ से ज़मीन नेता थे वो पाई समाज से आते थे। अभी उनको परसों उनकी डेट हुई है। तो वो मरने से पहले दो चार दिन पहले बताया गया जितने पाई समाज थे कि केवल तुम्हारी जो होती थी पाई समाज की है पार्टी वो केवल बहुजन समाज पार्टी हो सकती है।
हाँ हाँ पहले बताई गए सब।
जो पाई समाज है वो दलित जो भी दलित आता है कोरी है पासी है धानुक है धोबी है कंजड़ बोला जाता है जैसे मान लो माहौस ये सब आते हैं ऐसे में अब इनका भला इसी पार्टी में है।
दलित है, धानुक धोबी हैं, जनजाति इसी पार्टी में है।
ये ये तो आएंगे आएंगे लेकिन सब समाज
आप आपका क्या नाम है, आप किस समाज से आते हैं?
हम जाटो समाज से आते हैं यानी चमार हैं। हम्म।
अच्छा, तो जाटो समाज के बारे में तो कहा जाता है कि बहन जी उसी समाज से हैं, लेकिन उन्होंने अपना वोट भाजपा को शिफ्ट करा दिया था।
नहीं ऐसा कभी नहीं हुआ। पहले पहला क्या था ये जो हमने अभी जातियाँ गिनाई ये वोट चला गया था।
उधर ये ये चला क्यों गया कि इसमें शिक्षा कम है, जैसे मान लो पढ़ाई कम है। यहाँ जो स्कूल है उसमें एक पाँचवें तक स्कूल है, पाँच मास्टर होना चाहिए। मास्टर है एक, जो आप क्या सर्वे अचानक करना चाहें आपको स्कूल, एक स्कूल का नाम बता सकता हूँ, असलानाबाद में स्कूल है, आप जोर सुबह जाना चाहें तो आप यहीं पास में, उसमें पाँचवें तक स्कूल है, वो सरकारी स्कूल है, लेकिन उसमें एक ही मास्टर है। वो वो अब एक बताओ, एक मास्टर जो एक मास्टर क्या दिन भर साइन करवाएगा या कहीं जाएगा या कुछ मीटिंग होगी या वो कागज़ बनाएगा कि बच्चों को पढ़ाएगा? एक स्कूल में कम से कम पांच मास्टर तो होना चाहिए। एक का मास्टर अलग, दो का मास्टर अलग, तीन का मास्टर अलग, चार का मास्टर अलग, पाँच का मास्टर अलग, सबको लिए एक ही मास्टर। जो हम झूठ बोल रहे हैं, आप असलानाबाद स्कूल में
तो मनोज भाई, हिंदू मुसलमान असर नहीं कर रहा है, शमशान, कब्रिस्तान, जिन्ना, पाकिस्तान से कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है।
नहीं, हिंदू मुसलमान तो हिंदू मुसलमान मुसलमान सब चला गया, हवा में उड़ गया। जो हिंदू मुसलमान मुसलमान था वो हवा में उड़ गया है। और जो मैं अपने मुसलमान भाइयों को एक बात बताना चाहता हूँ, वो कहते हैं मीडिया मोदी मीडिया है, ठीक है, मुसलमान भाई कहते हैं मोदी मोदी मीडिया है, एक तरफ कहते हैं सच्ची है। मुस, मुसलमानों को भ्रमित किया जा रहा है इस इस मुद्दे पे कि मुसलमान चला जाए cycle में, ठीक है, और बसपा में ना जाके cycle में चला जाए, सीधे मुख्यमंत्री Yogi बन जाएंगे।
ना जा
ये मीडिया झूठ फैला रही, मीडिया बहका रही है। या तो मीडिया को आप सच्चा बोलें,
तो बहन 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 जी कंपेन क्यों नहीं कर रही? जिस तरह बहन जी पहले निकलती थी उस तरह कंपेन क्यों नहीं कर रही?
नहीं, उनको परमिशन ही नहीं मिलती है। उन्होंने अंदर खाना जितने थे बहुत मीटिंगें लगाई, अंदर खाना, अंदर खाना सब मजबूत है और बाहर निकलने के उनको परमिशन ही नहीं दी जा रही है। अभी
यानी
परमिशन नहीं
सीतापुर की परमिशन भी कैंसिल हो।
यानी संगठन का चुनाव लड़ रहे हैं आप लोग।
हाँ, संगठन से
सर संगठन लड़ रहे हैं चुनाव, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ अपना ही प्रत्याशी जीतेगा शकील भाई।
कोई दिक्कत नहीं।
यहाँ कोई, यहाँ मुस्लिम हिंदू इनको सारा समाज का यहाँ वोट मिल रहा है, यहाँ पंडित भी मिल रहा है, यहाँ ठाकुर भी मिल रहा है, जो कुशवाहा भी वोट मिला है, यहाँ सब समाज का वोट इस वक्त मिल रहा है। वो बहुजन समाज पार्टी में जाएगा। ये mohammadi एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस विधानसभा सीट केवल बहुजन समाज पार्टी जीतेगी कि यही पार्टी जीत सकती है बस, और हमेशा जीती है।
विधानसभा
हाँ।
हम हमेशा
क्या भाई आप तो मुसलमान लग रहे हैं टोपी से, तो जिन्ना जिन्ना याद नहीं आ रहे आप लोगों को?
जी जी जी। जिन्ना क्यों याद आएंगे? जिन्ना पाकिस्तान में है, जिन्ना पाकिस्तान वालों को याद करें, हम हिंदुस्तानी क्यों याद करें जिन्ना को?
तो भाजपा वाले तो कहते हैं कि जिन्ना, शमशान, कब्रिस्तान, पाकिस्तान।
भाजपा के पास बस यही रह गया एक मुद्दा कि हिंदू मुस्लिम करा के चुनाव जीता जा सके।
जीता जाए।
इसके अलावा उसके पास कोई और मुद्दा नहीं रह गया कि किसी वजह से वो चुनाव जीते। पाकिस्तान जब चुनाव करीब आते तो पाकिस्तान को ले आते हैं, पाकिस्तान ने हमला कर दिया, चीन ने हमला कर दिया, पता नहीं कहाँ कहाँ से होते हैं, लेकिन होता कुछ नहीं है। खुद भाजपा करा रही है, लेकिन नाम मुसलमान का बदनाम हो रहा है। जिन्ना हम क्यों, जिन्ना को हम क्यों याद करें? जिन्ना हमारा कौन है? मैं हिंदुस्तानी हूँ, proud to be Indian Muslim.
तो मुद्दा क्या है आप लोगों का मुसलमान के तौर पर? मुसलमान तो लोग कहें सपा को वोट कर रहा है।
देखिए, मैं समाजवादी पार्टी का युवजन सभा का विधानसभा उपाध्यक्ष हूँ। मैंने शकील आज़मी साहब को समर्थन दिया जो कि जीत रहे हैं। यहाँ से मैं जी जी प्रेजेंट टाइम में मैं युवजन सभा का विधानसभा उपाध्यक्ष हूँ समाजवादी पार्टी से।
अच्छा, आप अभी अभी हैं पार्टी में?
अभी मैंने कोई मुझसे ना इस्तीफा मांगेगा ना मैंने अभी दिया। मैं प्रेजेंट, लेकिन मैंने शकील आज़मी को समर्थन दिया है।